नमस्कार शिक्षार्थियों, आज हम चर्चा कर रहे हैं कुक्कुट पालन के लिए स्थान का चयन विषय पर। कुक्कुट पालन करने के लिए हमें क्यों हमें एक स्थान या पोल्ट्री हाउस की आवश्यकता होती है, यदि हम इसको देखें तो बहुत ज़रूरी है कि जो हमारी क्लाइमेटिक परिस्थितियाँ हैं, जलवायु की जो परिस्थितियाँ हैं, उसको बचाने के लिए पक्षियों को एक अच्छे स्थान की या हाउस की, एक पोल्ट्री हाउस हम प्रोवाइड करें या उनको दें ताकि वो प्रतिकूल जलवायु से बच सकें। दूसरी बात होती है कि जो हमारा आर्थिक संचालन है उसको आसानी से संचालित करने के लिए, उसके कंट्रोल करने के लिए, उसको नियंत्रण करने के लिए किस प्रकार से हम कौन सी प्रकार की पक्षी को रख रहे हैं। यदि हम चिक की स्थिति में पक्षी है तो उसको कहाँ रखना है, ग्रोवर यानी कि बढ़ती हुई अवस्था में है तो उसको कहाँ रखना है, अंडे देने वाली स्थिति में है तो उसको कहाँ रखना है। तो ये आर्थिकी रूप से संचालन करने के लिए, व्यवस्थित करने के लिए हमें भी, इसके लिए भी हमें पोल्ट्री हाउस या एक आवास की आवश्यकता पड़ती है। तीसरी बात होती है कि हमें उसको जो न्यूट्रिशन या उसको जो आहार देना होता है मुर्गी को, वह भी हमें नियंत्रित रूप से देना होता है। अन्यथा की दशा में हमारा जो फार्म है, जो मुर्गी फार्म या मुर्गी का जो हमने पालन किया है, उसकी पूरी जो हमारे पास इकोनॉमिक्स है या जिसको हम उसकी आर्थिकी कह रहे हैं, वो गड़बड़ा सकती है यदि हम उसको वैज्ञानिक रूप से उसका आहार नहीं देते हैं। उस अवस्था में हमारा आहार ज़्यादा मुर्गी खा सकती है और उसके कंपेरिजन में, उसके तुलनात्मक रूप से जो अंडे का या मांस का उत्पादन है वह कम हो सकता है, या मुर्गियों में बीमारियों की, जिसको हम डेफिशिएंसी डिजीज़ कहते हैं, जो विभिन्न प्रकार के जो डेफिशिएंसियाँ के कारण जो बीमारियाँ होती हैं, जो हमारे पास न्यूट्रिशनल डेफिशिएंसी है, वो मुर्गियों में हो सकती हैं यदि हम वैज्ञानिक आहार उसको नहीं दे रहे हैं। तो इसके लिए भी हमें एक अच्छे पोल्ट्री हाउस की व्यवस्था करनी होती है। दूसरी बात होती है कि जो हमारा माइक्रो क्लाइमेट है, पक्षी के आसपास का जो सूक्ष्म जलवायु है, जो माइक्रो क्लाइमेट बोलते हैं, उसकी परिस्थितियों को नियंत्रित करने के लिए भी हमें एक अच्छे मुर्गी आवास की आवश्यकता होती है। रोगों से बचाव के लिए हमें प्रभावी रोग नियंत्रण के लिए भी पोल्ट्री हाउस की आवश्यकता होती है और साथ ही साथ उस पर उपस्थित सुपरविजन करने के लिए हमें एक अच्छे पोल्ट्री हाउस या कुक्कुट आवास की आवश्यकता हमें पड़ती है।
यह ज़रूरी होता है कि जो मुर्गी आवास या कुक्कुट आवास जो बने, वह किसी भी प्रकार के आवासीय और औद्योगिक क्षेत्र से दूर हो। यदि आवासीय क्षेत्र के नज़दीक मुर्गी आवास या कुक्कुट आवास का या स्थान होता है तो वह विभिन्न प्रकार की दुर्गंध वहाँ पर उत्पन्न होगी और जो हम रहने वाले जो वहाँ की जो निवासी हैं उनको परेशानी का कारण बन सकती है। इसी प्रकार यदि वह औद्योगिक किसी क्षेत्र के नज़दीक कुक्कुट आवास होता है तो इस बिंदु पर भी यह देखा जा सकता है कि मुर्गियों में विभिन्न प्रकार की बीमारियाँ हो सकती हैं, या यदि कोई ऐसा औद्योगिक फैक्ट्री है जहाँ पर किसी खाने की सामग्री या अन्य इस प्रकार की सामग्री का वहाँ पर निर्माण किया जा रहा है तो उसमें भी परेशानी का सबब बन सकती है। जहाँ कुक्कुट आवास बने वहाँ पर सड़क की उचित व्यवस्था होनी चाहिए, बड़ा महत्वपूर्ण बिंदु है, क्योंकि हमें मुर्गियों के लिए आहार को ले जाने के लिए, वहाँ पर मुर्गियों की ढुलाई के लिए एक अच्छी सड़क की आवश्यकता पड़ती है। जब वो मुर्गे बड़े हो जाते हैं, जिनको हम बेचते हैं, ब्रॉयलर बर्ड्स कहते हैं, उनके आवागमन के लिए भी हमें एक उचित सड़क की आवश्यकता होती है। साथ ही साथ अंडों के आवागमन के लिए भी सड़क की आवश्यकता होती है। जहाँ कुक्कुट आवास बन रहा है वहाँ पर पानी और बिजली जैसी जो बेसिक सुविधाएं हैं, बुनियादी सुविधाएं हैं, वह भी उपस्थित होनी चाहिए। ऐसा ना हो कि वहाँ पर बिजली की कोई व्यवस्था या बिजली का तार ही ना पहुँच रहा हो, पानी की व्यवस्था ना हो। इस केस में भी जो है वो कुक्कुट आवास वहाँ पर नहीं बनाया जाना चाहिए। ऐसी जगह मुर्गी आवास बनाना चाहिए जहाँ पर जो हमारे मज़दूर हैं, खेतीहर मज़दूर हैं, वो हमें उनकी उपलब्धता आसानी से और सस्ती मजदूरी दर पर हो जाए। पोल्ट्री हाउस जो होता है, कुक्कुट आवास जो होता है, उसको किसी गहराई के क्षेत्र में नहीं बनाना चाहिए। ऊंची अवस्था में जो उनका लैंगिट्यूड ऊंची जगह होना चाहिए, ताकि वहाँ पर पानी भरने की समस्या या जल जमाव न हो। इस प्रकार से बनाया जाना चाहिए कुक्कुट आवास को कि वहाँ पर वेंटिलेशन, वहाँ पर जो है वातन अच्छा हो सके। यह हम जब हम लेआउट की बात करते हैं तो कुक्कुट आवास या पोल्ट्री फार्म जब हम कहते हैं तो उसके लेआउट यदि हम उसको बैकयार्ड पोल्ट्री के रूप में या पिछवाड़े में मुर्गियों के छोटे से एक झुंड के रूप में पाल रहे हैं तो किसी प्रकार के विशेष लेआउट या किसी प्रकार के आवास की आवश्यकता नहीं होती है। उसको हम अपने घर के पीछे की जो जगह होती है उसको किचन गार्डन के रूप में उसको पाला जाता है। परंतु यदि मध्यम और बड़े आकार के जो हमारे फार्म खोले जाते हैं उसमें हमें एक नियंत्रित और व्यवस्थित कुक्कुट आवास की आवश्यकता पड़ती है। यह ज़रूरी है कि लेआउट में जो बाहरी व्यक्ति हैं, बाहरी वाहन है या पक्षी हैं, उनको जाने की जो है अनुमति नहीं होनी चाहिए। यदि लेआउट में बाहरी आगंतुक आते हैं तो उस केस में बीमारी का जो कीटाणु है वह उस जो हमारा फार्म है उसमें जा सकता है। तो यह ध्यान रखने वाली बात है कि बाहरी आगंतुकों या वाहनों का कुक्कुट आवास में जो प्रवेश है वो निषेध होना चाहिए जब तक कि अत्यंत आवश्यक ना हो।
जो शेड है, जो मुर्गी का जो फार्म का शेड है, वो इस प्रकार बना होना चाहिए कि वहाँ पर जो ताज़ी हवा है वो पहले ब्रूडर शेड से निकले, उसके पश्चात बड़े जो पक्षी हैं ग्रोवर और लेयर शेड में जाए। यदि इसका विपरीत होता है तो जो छोटे बच्चे हैं ब्रूडर शेड में, उनमें बीमारी फैल सकती है। दो जो चिक और ग्रोवर शेड है उसके बीच की दूरी, यानी छोटे जो चूजों के जो पालने की जगह है और ग्रोवर शेड जो है जहाँ पर बड़े पक्षी पाले जा रहे हैं, कम से कम 50 से 100 फीट की होनी चाहिए। तथा ग्रोवर और लेयर जो अंडे देने वाले पक्षी हैं और जो बढ़ने वाले जो पक्षी हैं उसके बीच 100 मीटर से किसी भी प्रकार से दूरी कम नहीं होनी चाहिए, अन्यथा की दशा में बीमारियों के फैलने का खतरा वहाँ बना रहता है। दूसरी बात हम ये यहाँ पर इसमें हमें सुनिश्चित करनी चाहिए कि पोल्ट्री शेड में जो अंडों का स्टोर रूम है, ऑफिस है या फिर दाने के लिए जो रखने का स्टोर रूम है, वह जो हमारे पास जो विभिन्न प्रकार के जो हाउसेज हैं, जो पोल्ट्री हाउस जो हम बना रहे हैं, चिक हाउस है, ग्रोवर हाउस है, ब्रूडर हाउस है, उसके प्रवेश द्वार पर हमें जो है वो ऑफिस रूम, फीड रूम रखना चाहिए, ताकि जो वहाँ पर चूँकि आवागमन ज़्यादा रहता है तो वहाँ पर आने वाले जो विभिन्न प्रकार के आगंतुक हैं वो आगे फार्म में ना जा पाएँ। निस्तारण गड्ढा, जो मरे हुए पक्षी जहाँ पर दफनाए जाते हैं, डाले जाते हैं, और जो बीमार पक्षियों का सिक रूम है वह भी अंतिम छोर पर जो है स्थित होना चाहिए, कहीं भी नज़दीक में नहीं होना चाहिए। जो पोल्ट्री हाउस है या जिसको हम कुक्कुट आवास की जो जगह हैं, वो हम उनकी अवस्था के आधार पर विभिन्न प्रकार के कुक्कुट हाउस बनाते हैं। यदि हम लेयर या अंडे उत्पादन वाली मुर्गियां हैं उसके बारे में चर्चा करते हैं तो यह चार प्रकार के यहाँ पर जो हाउस हैं वो बनाते हैं, कुक्कुट आवास होते हैं। पहला होता है चिक हाउस या ब्रूडर हाउस जिसको कहते हैं। इस पर यहाँ पर जीरो से आठ सप्ताह की उम्र के जो चूजे हैं उनको रखा जाता है। दूसरा होता है ग्रोवर हाउस, यहाँ पर नौ से अट्ठारह सप्ताह की आयु तक अंडे देने वाले पक्षी रखे जाते हैं। चूँकि इनकी जो लाइट की जो रिक्वायरमेंट है, यानी कि उनको कितना हमें प्रकाश देना है, कितनी उनकी खाने की रिक्वायरमेंट है, कितना उन्हें खाना देना है, दाना देना है, यह उनकी आयु के हिसाब से अलग-अलग होती है। तो इनको हमें इनको जो पालने की व्यवस्था है वो भी अलग-अलग करनी होती है। कई जगह ये जो ब्रूडर और ग्रोवर हाउस है इसको मिला करके ब्रूडर कम ग्रोवर्स हाउस एक ही जगह अंडे देने वाली जो मुर्गियां हैं उनको दो भाग में बांट देते हैं। ब्रूडर कम ग्रोवर्स हाउस यहाँ पर जीरो से अट्ठारह सप्ताह की उम्र तक मुर्गी को रखा जाता है और उसके पश्चात जब वह अंडे देने वाली स्थिति में आते हैं तो लेयर हाउस में इसको परिवर्तित कर दिया जाता है, शिफ्ट कर दिया जाता है। जो मुर्गियाँ मांस के लिए पाली जाती हैं उसमें यह मुर्गियाँ पूरे छः सप्ताह की आयु तक, यानी कि लगभग जो है 40 दिन की आयु तक इसको हम जो है एक ही जगह ब्रॉयलर हाउस में पालते हैं। इसी में इसकी ब्रूडिंग की जाती है और इसी में बड़े होने पर इनको पाला जाता है। इसको ब्रॉयलर हाउस कहते हैं।
एक होता है ब्रीडर हाउस, जहाँ पर चूज़े का उत्पादन होता है, जहाँ हैचर और शैटर मशीनें लगाई, लगा करके जो अंडों का उत्पादन, अंडों से चूजों का उत्पादन किया जाता है, वहाँ पर ब्रीडर हाउस होता है। इस ब्रीडर हाउस में जो लेयर हाउस की तरह ही यह ब्रीडर हाउस होता है, इसमें फीमेल मुर्गियों के साथ साथ जो नर होते हैं, नर मुर्गों को भी यहाँ पर उचित लिंग अनुपात में रखा जाता है। फिर एक ईसी बोलते हैं, पर्यावरण नियंत्रित आवास होता है, जिसमें पूरा जो वातावरण होता है, माइक्रो क्लाइमेट होता है, उसको विभिन्न प्रकार के पंखे इत्यादि लगा करके उसको मेंटेन करते हैं, उसको नियंत्रित किया जाता है ताकि उसका तापमान बना रहे, निश्चित बना रहे। जो कुक्कुट पालन के लिए उचित जो पर्यावरणीय स्थितियाँ होती हैं, जो हमें कितना तापमान, कितनी उसमें रिलेटिव ह्यूमिडिटी, सापेक्ष आर्द्रता चाहिए, कितना अमोनिया स्तर चाहिए, यह एक निश्चित होनी चाहिए। यदि इससे कम या ज़्यादा की स्थिति बनती है तो कुक्कुट आवास में विभिन्न प्रकार की बीमारियाँ, विभिन्न प्रकार के जो उत्पादन की जो क्षमता है उसमें कमी को देखा जाता है। जो उचित तापमान कुक्कुट आवास का कहा जाता है वह 22 से 30 डिग्री सेंटीग्रेड का तापमान कुक्कुट आवास का होना चाहिए, यानी कि 70 से 85 डिग्री फ़ारेनहाइट हम कह सकते हैं। जो सापेक्ष आर्द्रता है वो 30 से 60 प्रतिशत की होनी चाहिए। अमोनिया का जो लेवल है 25 ppm से कम होना चाहिए। नमी जो है, जो डीप लीटर सिस्टम होता है उसमें 15 से 25 परसेंट से अधिक नहीं होनी चाहिए तथा जो वायु का प्रवाह है वो है 10 से 30 मीटर पर मिनट होना चाहिए। जो डायरेक्शन होती है कुक्कुट आवास की, यह देखने वाली है कि ईस्ट और वेस्ट डायरेक्शन में जो लंबाई के रूप में जो कुक्कुट आवास बना होता है, ईस्ट और वेस्ट पूर्व और पश्चिम दिशा में उसका लंबाई का अक्ष होना चाहिए। ये इस केस में क्या होगा कि पक्षियों पर सीधी धूप नहीं पड़ेगी। जो सूर्य है वो पूरब से पश्चिम की दिशा में जाएगा तो सीधी धूप नहीं पड़ेगी, उस केस में पक्षी सीधी धूप से बच जाएंगे। जो ब्रॉयलर होता है वो लगभग चूँकि एक फुट, एक वर्ग फुट जगह लेता है और जो लेयर होता है दो वर्ग फुट उसकी जगह के लिए उसको आवश्यक होती है, आवश्यकता होती है, तो जो उसका आकार होता है वो इसी पर निर्भर करता है कितने हम पक्षी उसमें रख रहे हैं। यदि हम 1000 मुर्गी रख रहे हैं लेयर के केस में तो हमें लगभग 2000 वर्ग फुट की आवश्यकता होगी। यदि हम इसी प्रकार से जो है हम रख रहे हैं 1000 मुर्गी ब्रॉयलर की तो उसमें हमें 1000 वर्ग फुट की आवश्यकता पड़ेगी। लंबाई पक्षियों की संख्या पर और भूमि की उपलब्धता पर निर्भर करती है। चौड़ाई यदि हम देखें तो हमारे ट्रॉपिकल जो हमारा जैसे इन भारतवर्ष है तो यहाँ पर 22 से 25 फुट की चौड़ाई हमें रखनी चाहिए। यदि हम इससे ज़्यादा रखते हैं तो बीच का जो हिस्सा है उसमें प्रॉपर वेंटिलेशन, उसमें वातन नहीं हो सकता है और गर्म उसमें गर्मी की अवस्था बन सकती है। यहाँ यह भी ज़रूरी है कि 25 फीट से अगर ज़्यादा हम किसी प्रकार से यदि चौड़ाई ज़्यादा बन रही है कुक्कुट आवास की तो हम ये ध्यान रखें कि मध्य बीच में कुक्कुट आवास के बीच में रिज वेंटिलेशन ज़रूर कर दें ताकि जो गर्म हवा और हानिकारक गैसें हैं वो हल्की होकर के ऊपर से निकलती रहे। कुक्कुट घर की चौड़ाई किसी भी दशा में जो पर्यावरण नियंत्रित घर हैं उसमें 40 फीट या उससे अधिक जो है वो बनाई जा सकती है।
क्योंकि यहाँ पर हम आर्टिफिशियल रूप से पंखे लगा करके जो गर्म हवा है उसको निकालते हैं। छः से सात फीट की इसकी ऊंचाई रखनी चाहिए, जो कि रिज के तरफ होती है, और दस से बारह फीट बीच में इसकी ऊंचाई होती है। यदि पिंजरे में हम पक्षियों को रखते हैं तो यह तीन या चार स्तर के जो लेयर्स होती हैं उसमें हम इसको लगा करके रख सकते हैं। जो बेसमेंट होता है पोल्ट्री शेड का, नींव होती है, यह इसमें लगभग एक से डेढ़ फीट नीचे और एक से डेढ़ फीट ही ऊपर कंक्रीट की बनी होनी चाहिए। यह चूँकि नमी और रेट प्रूफ, चूहा, सांप इत्यादि की समस्या से बचने के लिए इसमें डेढ़ फीट चारों तरफ इस जो है, जो इसका कंक्रीट का जो फर्श है उसको बढ़ाया जाता है। यह इस प्रकार बना होना चाहिए कि इसमें चूहे और जो हमारा सांप है वो इत्यादि ना आए। दरवाजे लगभग जो है डीप लीटर सिस्टम में छः से छः ढाई फीट यानी कि छः फीट इसकी लंबाई और ढाई फीट चौड़ाई रखनी चाहिए। तथा महत्वपूर्ण बात यह है कि प्रत्येक गेट पर जो दरवाज़ा है प्रवेश द्वार पर कीटाणुनाशक दवा भरते हुए फुट बाथ का निर्माण किया जाना चाहिए या चूने की वहाँ पर जो छिड़काव है वो वहाँ पर किया जाना चाहिए, ताकि जो वहाँ अंदर जाने वाले व्यक्ति हैं वह चूने में पैर करने के पश्चात ही या कीटाणुनाशक दवा में पैर करने के पश्चात ही अंदर जाएं। यहाँ यह भी ध्यान रखना चाहिए कि जो साइड की दीवार है वो एक डेढ़ फीट की ऊंचाई रखें, ताकि वहाँ से जितना उसकी पक्षी की हाइट होती है, जो बर्ड की हाइट होती है, उसके बराबर इसकी दीवार को रखा जाना चाहिए। छत जो है वो विभिन्न प्रकार की बनती है, लेकिन भारतवर्ष में जो हम जो विभिन्न जो ट्रॉपिकल कंट्री है यहाँ पर गैबल प्रकार की छत बनाई जाती है। कुछ लोग घास के फूसों फूसों की, टाइलों की, एस्बेस्टस की छत जो है बनाते हैं, लेकिन ज़्यादा बढ़िया रहता है कि हम गैबल प्रकार की छत को हम बनाएं। इसके पश्चात हम देखते हैं कि जो बारिश से रोकने के लिए इसमें ओवरहैंग जो है वो साढ़े तीन फीट से कम नहीं होना चाहिए। आगे जो निकला हुआ जो छत का जो भाग है लगभग साढ़े तीन फीट उसमें आगे निकला होना चाहिए, ताकि बारिश से उसमें शेड मिल सके, बारिश अंदर ना जाए। लाइट की व्यवस्था के लिए सात से आठ फीट ऊपर जो है वो छत लाइट जो है उस पर लगी होनी चाहिए सात से आठ फीट पे। और यदि ठंडा है तो गर्म बल्ब का उपयोग भी किया जा सकता है। यह बीच दो बल्बों के बीच का अंतराल लगभग दस फीट का हो सकता है। यहाँ ये बहुत इंपॉर्टेंट है कि जो विभिन्न जो फैक्टर्स हैं, जो विभिन्न कारक हैं, जो पोल्ट्री को हम किस प्रणाली के तहत रखते हैं, हम देखते हैं कि भूमि की उपलब्धता पर निर्भर करते हैं, ज़मीन की कीमत पर निर्भर करते हैं। फिर हमारी जो एग्रीकल्चरल एक्टिविटीज़ हैं, कृषि गतिविधि का प्रकार है, उस पर भी यह पोल्ट्री के जो रखने का तरीका है वो निर्भर करता है। जलवायु की स्थिति उस क्षेत्र में कैसी है या वहाँ पर श्रम की उपलब्धता कैसी है, कितना हमें लेबर वहाँ मिल पा रहा है, इन कुछ बातों पर जो हमारे पोल्ट्री को या पोल्ट्री हाउस को, कुक्कुट आवास का जो निर्माण किया जाता है, इनको देखते हुए किया जाता है। यदि शहरी क्षेत्र में, शहरी क्षेत्र में हम देखते हैं ज़मीन की कीमत ज़्यादा होती है तो वहाँ मल्टी टायर सिस्टम में हम मुर्गियों को रखते हैं। वहाँ चूँकि श्रम की उपलब्धता या आसानी से मजदूर भी नहीं मिलते हैं तो वहाँ हम मैकेनाइज्ड फार्म करते हुए उसको कम से कम जगह का उपयोग वहाँ करते हैं। यदि गर्म क्षेत्र है तो वहाँ जलवायु की स्थिति को देखते हुए जो हम ठंडे प्रकार से हम उसमें उसको रखते हैं।
अब ये जो हमारा पोल्ट्री को रखने का जो तरीका है या जो प्रणाली है, वह यदि हम देखें तो तीन प्रकार से मुर्गियों को जो रख रखाव है या आवास है वो किया जाता है। एक होता है फ्री रेंज या जिसको हम व्यापक प्रणाली बोलते हैं, एक्सटेंसिव रूप से खुला मुर्गियों को छोड़ा जाता है, रखा जाता है, किसी प्रकार से इसको बांधा नहीं जाता है। जैसे हम बैकयार्ड पोल्ट्री या पिछवाड़े में जो हम मुर्गी पालन करते हैं, जो हम घर के पिछवाड़े में मुर्गियों को रखते हैं, वह ये फ्री रेंज प्रकार की मुर्गियाँ का जो है वो रख रखाव होता है। दूसरा होता है सेमी इंटेंसिव अर्ध गहन प्रणाली। इसमें हम दोनों प्रकार से रखते हैं, कुछ एरिया खुला देते हैं, कुछ एरिया इसमें बंद एरिया होता है। तीसरा होता है इंटेंसिव सिस्टम, यानी कि बंद जो चार दीवारी है उसके अंदर मुर्गियों को पाला जाता है। यह डीप लिटर भी हो सकता है, यानी कि लिटर पर जो मुर्गियों को रखा जाए, स्लेटेड फ्लोर का हो सकता है, फ्लोर देते हैं, स्लेट कम लिटर सिस्टम हो सकता है, या फिर केज में इसको रखा जा सकता है। तो तीन प्रकार की जो है प्रणाली मुर्गियों को रखा जाता है। तो ध्यान देने वाली बात है कि कुक्कुट आवास में हम जब मुर्गियों को रखते हैं, वह स्थान का चयन किस प्रकार से करना है। दूसरी बात, वो किस तरह से हमें उसको रखना है, फ्री रेंज में रखना है, एक्सटेंसिव सिस्टम जिसको बोलते हैं, या हमें उसको सेमी इंटेंसिव रखना है या इंटेंसिव रखना है, यह निर्भर करता है कि वहाँ पर भूमि की उपलब्धता कितनी है, जलवायु कैसी है, वहाँ पर श्रम की उपलब्धता है या नहीं है, या हम किस उद्देश्य से मुर्गियों को वहाँ पर रख रहे हैं, इस पर यह निर्भर करता है। तो आज के लिए इतना ही। मैं आशा करता हूँ कि कुक्कुट आवास के चयन के संबंध में जो चर्चा की गई यह आपके लिए लाभदायक होगी। बहुत बहुत धन्यवाद। नमस्कार।